मैं Dr Sachin Shukla बच्चों, और आज हमारा बहुत रोचक तरीके से हम जानेंगे कि किसी त्रिभुज का जो परिकेंद्र होता है उसकी रचना हम किस प्रकार से करते हैं। तो देखिए, हम इसे शुरू करते हैं। अभी हम देख सकते हैं हमने एक त्रिभुज बनाया है ए बी सी, और ये त्रिभुज क्या है, अधिक कोण त्रिभुज है। अब हमें परिकेंद्र बनाने के लिए क्या करना होता है, हमें जो इन त्रिभुज की तीन भुजाएँ होती हैं उनकी हर प्रत्येक भुजा का हमें लंब समद्विभाजक बनाना होता है। यानी ए बी भुजा का लंब समद्विभाजक बनाने के लिए, समद्विभाजित करने के लिए ए बी से अधिक, आधी से अधिक दूरी लेकर ए को केंद्र मान के एक चाप ऊपर, ऐसे बी को केंद्र एक केंद्र मान के उसी दूरी का चाप ऊपर, और ऐसे ही विपरीत दिशा में चाप लगाए हमने। और जहाँ पे ए बी से ऊपर ये चाप काटे हैं उसको हमने एक नाम देना पड़ेगा डी, और नीचे जो चाप काटा है उसको हमने नाम दे दिया ई। अब डी से ई को जब हमने मिलाया, ई से डी को मिलाते हुए आगे तक हमने खींच दिया है अपनी सुविधा के लिए, अभी जानेंगे हम। तो जिस प्रकार हमने ए बी भुजा को समद्विभाजित करा, लंब समद्विभाजित किया है, उसी प्रकार हम ए सी भुजा को लंब समद्विभाजित करेंगे और उसी प्रकार से हम बी सी जो भुजा है उसे भी लंब समद्विभाजित करेंगे, जिसको हम देख रहे हैं यहाँ पर। अब आप देख सकते हैं जब इन भुजाओं को लंब समद्विभाजक हमने करा तीनों भुजाओं का, तो आगे बढ़ाने पर देख सकते हैं जी एफ को आगे बढ़ाया और हमने I H को आगे बढ़ाया और ई डी को आगे जब बढ़ाया तो ये एक बिंदु पर जाके मिल रहे हैं, उस बिंदु का नाम है ओ। तो ये जो बिंदु नाम हमने ओ दिया है, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। ये जो ओ बिंदु है ये इसका कहलाता है किसी त्रिभुज का परिकेंद्र। और इस परिकेंद्र की खासियत होती है ये त्रिभुज के शीर्षों से बराबर दूरी पर होता है। यानी ओ से अगर सीधी रेखा खींची जाए तो ओ से जितनी दूरी सी की होगी उतनी दूरी बी की होगी और उतनी दूरी ए की होगी। अब हम जानते हैं अगर ये अधिक कोण की जगह न्यून कोण त्रिभुज होता तो उस कंडीशन में क्या होता, तो देख सकते हैं आप, अगर अधिक कोण त्रिभुज था तो हमारा परिकेंद्र त्रिभुज के बाहर था और न्यून कोण त्रिभुज तो हमारा परिकेंद्र त्रिभुज के अंदर आएगा। इन सभी जो भुजाएँ हैं उनका बाइसेक्टर करने पे, लंब समद्विभाजित करने पर, तो उनके जो कटान बिंदु होंगे, परिच्छेद बिंदु होंगे, त्रिभुज के अंदर मिलेंगे। और जबकि समकोण त्रिभुज में जो लंब समद्विभाजक होंगे भुजाओं के, वो देख सकते हैं आप क्लियर, ये कहाँ जाके मिल रहे हैं, कर्ण पे। तो इस प्रकार से हमने जाना कि किसी त्रिभुज का परिकेंद्र क्या होता है। मैं Dr Sachin Shukla, आप सभी का धन्यवाद।